Well, Muscular System of Vertebrates, यह इस मोड्यूल में हम देखे हैं, देखते हैं, और तो इन वर्टिबरेट्स, इन वर्टिबरेट्स, लोको मोशन अकर्स बाइदी कम्बाइद एक्शन अफ थ्री तिंग्स, एन्डोस्केलेटन, इन्डोस्केलेटन, इन्डोस्केलेटन के बारे में हम काफी रेक्छिए तक पढ़ लिया है, इतिसे इंटेर्न वर्डिवर्श सवीद आदेग्स, तो मॉसल्स हैं, वह मॉसल्स हैं वह प्राइदेस्ट, अब तैंड़न्स क्या है, यह यह कनेक्शन है, बेट्वीन और बोन फैस्सेल्स, वह मॉसल्स कोण्रेक्ट, तैंड बोन बोन ऻ और इसी बेंडिंग और रिलाक्सेशन से यह एनिमल फिर मूव करता है तो स्केलेटल मसल स्केलेटल सिस्टम का होना बहुत इंपॉर्टन्ट यह तने भी वर्टिबरेट्स हैं तमाम एनिमल्स इंक्लूडिंग हुमन तो यह जितने भी मूवमेंट हमारी होती है यहां तक कि अंगले की एक मूवमेंट है इसके अंदर भी तीनों चीज़ें हैं बागते हैं तो इनी के अंदर यह तमाम चीज़ें यह वर्क रेगूलर और सिंक्रोनिसली यह बड़ा सिंक्रोनिजेशन है इनके दरम्यान तो यह एनिमल फिर यह हीमन मूव गरता है अब टेंद यह हैं तो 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 यह ह अब इस टेंडन के आगे फिर ये भायसेपस है ये थिवैसेद लोग मुस्ल के लिवायि. यहां पे सीधों कि तर आर दीजी तरफ यहां पर तेंडनı तो कि पार में यह तंडनस में यह तंडनस यह तंडनस तो यह तंडनस जो यह फिर बोन के साथ पिए है और यह जो बोनस है भी मेर फिमर और रेडियस और अल्ना यह इस अजिक रेंड देखिजरें अर एक्ट देखिए अर यहां पर तुमें पर यहां पर यहां पर यहां पर मुसल की अजिक रवजिक कारते हैं और इसके पिछले भी मुसल्स हैं जिसने ट्राइशेप्स किहते हैं वह जब कांट्रेक्स करेंगे तो यह कौनी स्ट्रेट हो जाएगी यह बाद होगी तो यह मस्कलिस सिस्टम है वर्टिब्रेट्स कर अंदर यह के तोर पर और यहां पर हम एक और लफ़ जो हम पहले भी इस्तमाल करते हैं तो अगर एक मुसल जॉइंट को बेंड करता है तो इसकी आपोसिट मुसल्स जब वह कांटेट करते हैं तो पहले वाले रिलाक्स हो जात और यही मुसल्स हैं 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 और अगर हम पूरी बोडी में देखें जैसे हुमन बोडी हैं तो तो यही मुसल्स पूरी की बोडी मु process होता है इसी antagonism है और नेक का नेक की मुवमेंट फिर बाजमों की मुवमेंट और लेक्स की मुवमेंट तो यहां पे पेर्स of muscles हैं जो के they work oppositely and that forms a complete muscular system it is a very complex system your human body के अंदर there are many pairs of muscles which all work antagonistically so this is the muscle system of vertebrates